हे फ्रेंड्स, मैं अरुणिमा हूँ। आज हम लोग सॉल्व करेंगे chapter one first day at school का क्वेश्चन आंसर। तो चलिए इन सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करना शुरू करते हैं। Reading is fun. Question number one, what does the child in poem think about his drawing? जो चाइल्ड है, बच्चा है, बच्चा है इस पोम में, First Day at school poem में अपना ड्राइंग के बारे में वो क्या सोच रहा है? Answer, he is thinking that his drawing would be as good as his other classmate. वो क्या सोच रहा है? वह सोच रहा है कि उसका जो ड्राइंग है, उसका जो दूसरा क्लासमेट्स है, उसका जो दूसरा स्कूल का बच्चा है, उसके जैसा अच्छा होगा कि नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number two, what does the child wonder about his teacher? जो छोट बच्चा है, वो जो बच्चा है इस First Day at school poem में, वो अपना टीचर के बारे में क्या सोच रहा है? Answer, he wonders whether his teacher likes him as him, his mother और ग्रैंडमदर। वो अपना टीचर के बारे में क्या सोच रहा है कि टीचर मेरी माँ जैसी लगेगी, दिखेगी कि ग्रैंडमदर जैसा दिखेगी, यही सोच रहा है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है question number three, do you think the child would like to carry his puppy to school? मतलब क्या आप सोच सकते हैं कि जो बच्चा है First Day at school poem में, जो बच्चा है वो क्या अपना पपी को, कुत्ता का बच्चा को क्या अपना पपी को स्कूल ले जा सकता था? Answer, no, he can't carry his puppy to school. तो आंसर क्या है देख लेते। नहीं, वो नहीं ले जा सकता था अपना पपी को स्कूल।
Next, let's talk. Question number 1, do you remember your first day at school? How did you feel? मतलब क्या आपको याद है अपना First Day at school, मतलब पहला दिन, स्कूल का पहला दिन क्या आपको याद है? How did you feel? आप कैसा दिख रहे थे, आप कैसा फील किए, आप कैसा महसूस किए? हैप्पी और shy? Shy and happy. Shy and happy ही अधिकतर फील करता है। तो ये हम हो गया हम लोग का आंसर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 2, when you entered your class what did you like? जब आप अपना क्लास में इंटर किए, अंदर गए, जैसे ही आप अंदर गए अपना क्लास में, आप क्या पसंद किए? What did you like? आप क्या पसंद किए? Answer, I like the whole class and specially my class teacher. मतलब when you enter, मतलब है कि मैं पूरा क्लास को पसंद की और अधिक और मैं अपना क्लास टीचर को भी पसंद की। तो क्वेश्चन नंबर 3 है, who was the first friend you made? आप किसे अपना फर्स्ट फ्रेंड बनाए? आप यहाँ लिखिए। आंसर, do it yourself. आप अपने खुद की, खुद से कीजिए इसे। क्वेश्चन नंबर 3 को, who was the first friend you made को। तो नेक्स्ट है question number 4, what did you enjoy doing the most? Answer, I enjoyed playing with my pet dog Miley. आप क्वेश्चन नंबर 4 में का मतलब है what did you enjoy doing the most, मतलब आप क्या करने में इंजॉय करते हैं, आपको क्या करने में बहुत मज़ा आता है। Answer, I enjoyed playing with my pet dog Miley. मैं क्या मैं इंजॉय करती हूँ? अपना पेट डॉग के साथ खेलना, माइली के साथ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 5, do you have a pet at home who waits for you to come back from school? मतलब यह है कि आपके पास कोई पेट है होम पे, घर पे, जो आपका वेट करता है।
आपका वेट करता है आने तक, स्कूल से आने के लिए? Answer, yes, I have a pet at pet dog at my home who waits for me to come back from school. Answer क्या है? मतलब हाँ, मेरे पास एक पेट डॉग है जो घर पे मेरा इंतजार के, करता है स्कूल से आने के लिए, आने तक। तो next, let's, let's act. Question number 1, find a partner. Let your partner pretend to be a teacher who welcomed you to your class. मतलब एक पार्टनर आप ढूंढिए, आप अपना पार्टनर को क्या कहिए, या आप अपना एक पार्टनर ढूंढिए, मतलब फ्रेंड ढूंढिए, और अब आप अपना पार्टनर को क्या कहिए कि वो नाटक करे टीच, एक टीचर के जैसा। Who welcomed you to your class, जो आपका वेलकम करे आपका क्लास में। Answer, do it yourself. Answer में का मतलब है, आंसर में जो लिखा है उसका मतलब है आप अपना खुद से कीजिए इससे। Question number 2, now act out your first day at school. मतलब अब आप एक्ट कीजिए, मतलब एक्टिंग कीजिए अपना First Day at school का। आंसर, do it yourself, मतलब आप अपने, अपने खुद से कीजिए। Question number 3, look at the picture, what are the children doing. आप इस पिक्चर को देख लीजिए। इस, इस पिक्चर में जो, इस पिक्चर में उस पिक, उस पिक, इस पिक्चर में आप देखिए, इस पिक्चर को आप देखिए, what are the children doing. इस पिक्चर में चिल्ड्रन क्या कर रहे हैं देखिए। Answer, in the given picture the children are performing acting. इस पिक्चर में जो चिल्ड्रन है वो क्या कर रहा है, एक्टिंग कर रहा है। The girl is acting like a teacher and the boy is acting like a student. मतलब जो गर्ल है वो क्या का एक्टिंग कर रही है, एक टीचर के जैसा एक्टिंग कर रही है, और जो बॉय है वो क्या के जैसा एक्टिंग कर रहा है? एक स्टूडेंट के जैसा एक्टिंग कर रहा है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है लेट्स राइट। तो नेक्स्ट है let's write. Question number 1, how many words can you make using letters from the word in the picture? आप कितना सारा वर्ड्स बना सकते हैं इस हिप्पोपोटामस, आप इस हिप्पोपोटामस के पिक्चर को देख लीजिए। आप कितने सारे वर्ड्स बना सकते हैं इस वर्ड से, इस हिप्पोपोटामस वर्ड से। पिक्चर में जो हिप्पोपोटामस लिखा हुआ है, आप उससे कितना सारा वर्ड्स बना सकते हैं। One has been done for you. एगो एक वर्ड आपके लिए डन है, आपके लिए ये पॉट डन है। तो आंसर है pot, tap, mat, his, hot, map. आप लिख सकते हैं हॉ, pot, tap, mat, his, hot और and mat. Thanks for watching. Like, share and subscribe my channel.